नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको Ration card से जुड़ी हुई एक बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं, वो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि Ration card जो है इंडिया के अंदर एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है या कि दस्तावेज है। दोस्तों सभी लोग Ration card बनाना चाहते हैं, सभी लोगों का Ration card बना भी हुआ है और बहुत से लोग उसको बनवाने की जद्दोजहद में लगे भी रहते हैं। दोस्तों कई बार हम अच्छे तरीके से Ration card बनवा लेते हैं, लेकिन कई बार नहीं बनता तो हम नए तरीके भी अपनाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दें कि अब प्रशासन जो है वो सख्त हो गया है। अगर आपके पास भी Ration card है तो आपको एक बार ज़रूर सोचने की ज़रूरत है। तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा ज़रूर देखिए और ध्यान दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर प्रशासन ने साफ कर दिया कि जिन लोगों को ज़रूरत होती है Ration card की तो उन लोगों तक Ration card नहीं पहुँच पा रहा या कि उनका Ration card नहीं बन पा रहा और उन लोगों को राशन नहीं भी मिलता। लेकिन यहाँ पर जिन लोगों को ज़रूरत नहीं है या फिर इसके लिए योग्य नहीं होते उन लोगों का भी Ration card यहाँ पर आसानी से बन जाता है और वो लोग राशन का लाभ भी लेने लग जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो धांधली की शिकायत लगातार प्रशासन को मिलती जा रही है, तो अब इसी बारे में प्रशासन जो है थोड़ा सख्त होने वाला है और अब जिन भी लोगों के Ration card बने हुए हैं उनकी भी एक क्रॉस चेकिंग हो सकती है, जैसा कि सूत्र जो है बता रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको हम सचेत करना चाहते हैं, अगर आपका Ration card बना हुआ है तो आपको एक बार सोचने की जरूरत है कि कहीं आपने इलीगल तरीके से Ration card तो नहीं बनवा लिया, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि Ration card बनवा तो सभी लेते हैं, लेकिन जो इसका हक है वो है गरीब लोग जो हैं उन्हीं के लिए Ration card सही मायने में होता है, ताकि उनको फ्री में या कम दामों में राशन दिया जाए। तो Ration card के कई प्रकार भी होते हैं, जैसे कि हमने आपको अपने चैनल पे पहले ही बताया हुआ है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर अब ज़रूर सोचना चाहिए कि अगर आपने इलीगल तरीके से Ration card बनाया है तो आपको यहाँ पर जेल भी हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आप अभी भी Ration card बनवाना चाहते हैं, अगर आप उसके लिए एलिजिबल हैं तभी आप Ration card के लिए Apply कीजिए और Ration card बनाइए। लेकिन अगर आप एलिजिबल नहीं है, यानी कि आप योग्य नहीं हैं, आप उसकी कैटेगरी में नहीं आते, आपकी इनकम ज़्यादा है, तो आप गलत काम या गलत डॉक्यूमेंट बनाकर कभी भी Ration card Apply मत कीजिए, क्योंकि पहले इस तरह से काम चल जाता था, लेकिन अब जो है सब डिजिटल होने वाला है। और पहले भी हमने आपको अपनी वीडियोस में बताया है कि अब Ration card भी डिजिटल हो जाएगा। अब यहाँ पर अपने आधार कार्ड और आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो अपनी लिंक करना पड़ सकती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप इलीगल तरीके से कुछ भी काम मत कीजिएगा, नहीं तो आपको बहुत भारी खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, यहाँ पर आपको जेल भी हो सकती है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको देनी बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि Ration card के लिए नई नई अपडेट है, प्रशासन जो है अब वो सख्त होने वाला है और सभी लोगों की यहाँ पर क्रॉस चेकिंग हो सकती है। तो अगर आप Ration card बनवाने की सोच रहे हैं तो आप सिर्फ लीगल तरीके से ही Ration card बनवाइए। अगर आप लीगल होते हैं, योग्य हैं तो ही Ration card बनवाइए, अन्यथा आप Ration card मत बनवाइए। और अगर आपने अभी Ration card बनवा लिया है और कोई गलत डॉक्यूमेंट वहां पर सबमिट कर दिया है तो आप उसको अपनी गलती को जल्द से जल्द ठीक करने की कोशिश कीजिए, ताकि आपको आने वाले समय में खामियाजा ना भुगतना पड़े। तो दोस्तों ये जानकारी आप सभी लोगों के लिए थी। कैसी लगी जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इसके बारे में सचेत हो सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए, ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई अच्छी वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।